Hello students, welcome to Magnet Brains. यहाँ पर आ गए हम durva का नया पार्ट लेकर। durva बुक जो हम पढ़ रहे हैं उसमें हमारा नया जो पार्ट है वो एक कविता है, फर्श। farsh par. तो जो फर्श होती है, जमीन होती है, उस पर आधारित ये एक कविता है कि वो क्या-क्या सहती है, क्या-क्या चीजें उसके ऊपर होती हैं, किसके किसके जरिए होती हैं, ये इस कविता में बताई गई है। छोटी सी कविता है लेकिन एक बहुत जो हम लोग नॉर्मल जो फर्श हमारे नीचे बहुत ही जरूरी है, ठीक है, चलने के लिए बहुत जरूरी है, चाहे हम बैठे चाहे उठे, वो फर्श एक ठोस हमारे लिए बहुत जरूरी है। उसके साथ क्या-क्या होता है ये इस कविता में बताया गया है। ये कविता रचित है हमारी निर्मला गर्ग जी द्वारा। उन्होंने ये बहुत ही सुंदर चित्रण किया है। चलिए देखते हैं कि क्या है इस कविता के अंदर। चिड़िया आती है डाल जाती तिनके farsh par, हवा आती है बिखेर जाती धूल farsh par, सूरज आता है सजा जाता चिंदियां farsh par, मुन्ना आता उलट देता कटोरी farsh par. तो कहने का क्या मतलब है, जो ये एक फर्श है, सबसे पहले समझिए कि ये फर्श हम सभी के लिए बहुत जरूरी है, हमारी जिंदगी है ये फर्श, ये ना हो तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। कहने के लिए हम कभी ध्यान नहीं देते कि ये कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट भी है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम इस पे कभी ध्यान ही नहीं देते कि ये क्या-क्या होता है इसमें। अब वो सुबह से जो शुरू होती है चीजें क्या होती हैं, चिड़िया आती डाल जाती तिनके फर्श पे। तो अब क्या है, चिड़िया जो जगह जगह से तिनके बीनती हैं अपना घोंसला बनाने के लिए, तो जहां कहीं भी घोंसला बनाती हैं तो क्या होता है, उनकी चोंच से जो है वो तिनके हमेशा फर्श पर गिर जाते हैं, या फर्श पे आकर बैठती हैं तो भी अगर उनके मुंह में दो चार तिनके हैं तो उसमें से एक तिनका फिसल कर जो है वो फर्श पर गिर जाता है। हवा आती है बिखेर जाती धूल फर्श पर। तो जब हवा चलती है, हवा जब चलती है तो अपने साथ बहुत कुछ लेकर चलती है, तो फर्श पर क्या होती है, धूल ही धूल हो जाती है। आप कभी ध्यान दीजिए कि अगर हमने सुबह सफाई करी है तो शाम तक वहां पर धूल जम जाना एकदम स्वाभाविक सी बात है। तो वही हुआ कि जब हवा चलती है तो farsh par धूल ही धूल छा जाती है, वो हवा अपने साथ लेकर आती। सूरज आता सजा जाता चिंदियां farsh par. अब चिंदियां मतलब क्या होता है, जब सूरज की रोशनी पड़ती है, जब रोशनी पड़ेगी तो अगर वो डायरेक्ट पड़ रही है तो धूप है, लेकिन अगर वो पछांव के साथ आ रही है, मतलब अगर किसी धूप किसी पेड़ से छन के आ रही है तो कहीं धूप रहेगी, कहीं छाव, कहीं धूप, कहीं छांव। तो वही कहा है, सूरज जब आता है और वो जब पेड़ों की छाव से फर्श के ऊपर धूप डालता है तो वो चिंदियों सा प्रतीत होता है, अर्थात वो जो कहीं जहां पत्तियां आई वहां छाव हो गई और जहां डायरेक्ट पड़ी वहां धूप हो गई। तो उन्हीं चिंदियों को, धूप छाव को जो है चिंदियों का जो है संज्ञा दी गई है यहाँ पर। मुन्ना आता उलट देता कटोरी फर्श पे। अब बच्चा, छोटा सा बच्चा अगर कुछ खाने के लिए दिया जाता है तो अब बच्चे तो शरारती होते हैं, उनके लिए हर चीज में खेल होता है। उसको दिया खाने के लिए तो वो थोड़ा सा तो खाएगा, लेकिन खेल खेल में वो पूरी कटोरी जो है वो फर्श पर उलट देता है। तो ये फर्श के साथ ये ये हुआ, सुबह से शुरू हुई चीजें। अब आगे क्या है, इसका भावार्थ हम किस तरीके से लिखेंगे। घर की फर्श हमारी रोजमर्रा की जिंदगी की एक अटूट हिस्सा होता है। हमने बताया ना, हम जो कुछ भी करते हैं फर्श से सजे ही मतलब जुड़े ही रहते हैं। चिड़िया आकर फर्श पर तिनका डाल जाती हैं। इस तरह चिड़िया भी हमारे हमारे घर के फर्श पर अपना अधिकार जताती हैं। को जो फर्श हमारा है उस पे उनका भी अधिकार होता है। हवा भी जब बाहर से आती तो अपने आने की सूचना फर्श पर धूल बिखेर कर देती है। सूरज अपनी किरणों से रंगीन कागज सी चिंदियां फर्श पर सजा देता। रंगीन कागज की चिंदियां का यहाँ अर्थात मतलब हमने बताया ना, धूप छांव रहती है। और अगर कहीं से ग्लास से भी आ रही है, जैसे होता है ना चमकीले ग्लास लगे होते हैं, तो उन चमकीले ग्लासों से मतलब कलरफुल जो ग्लास होते हैं उनसे भी कांच से अगर झन के आ रही है तो वो भी रंग बिरंगी रहती है। बच्चों के लिए घर का फर्श खेल का मैदान होता है। वे सिर्फ कटोरियां ही नहीं उलटते बल्कि अपने सारे खिलौने भी फर्श पर बिखेर देते हैं। अब बच्चों को देखिए, देखिए जो छोटे बच्चे होते हैं, लगता है कि अभी बैठ के घुटने चल रहे हैं, तो उनको माँ बाप हमेशा फर्श पे रखते हैं, बेड पे नहीं रखेंगे, फर्श पे रखेंगे, ताकि बच्चे जो हैं ऐसा ना हो कि कहीं कहीं अगर हमने ऊपर रखा बेड पे तो वो गिर जाएंगे। तो बच्चों के लिए भी सेफ प्लेस फर्श ही मानी जाती है। फर्श पे बैठा दिया, खिलौने खेल रहे हैं, सब खिलौने लेकर आ रहे हैं, उलट रहे हैं, कर रहे हैं, खाने पीने की चीजें भी फर्श पे बैठ के खा रहे हैं। तो फर्श का अटूट रिश्ता हर किसी के साथ होता है। मम्मी आती है बीनती दाल चावल फर्श पर, पापा आते हैं उतार देते जूते फर्श पर। तो यहाँ पर क्या चीज बताई गई कि जो सभी, अभी तो बच्चे बताए गए, अब मम्मी के लिए तो सारा संसार फर्श ही है, सब बहुत कुछ मम्मियां जो है फर्श पे बैठ के करती हैं। तो यहाँ पर क्या बताया गया, मम्मी आती हैं और दाल चावल भी कहाँ बीनती हैं, फर्श पर बैठकर बीनती, फर्श पे बैठ जाएंगी और आराम से दाल चावल बिनेंगी बनाने के लिए। और पापा अगर आते हैं, पापा अगर बाहर से आते हैं तो क्या होता है, बाहर के जूते घर पे बाहर ही फर्श पे उतार देते हैं, तो वो जूते भी फर्श पर उतार कर अंदर की तरफ प्रस्थान करते हैं। तो कैसे लेंगे, घर की मालकिन के लिए फर्श ही उनकी कर्म भूमि है। वह फर्श पर दाल चावल बिनती है, सब्जियां काटती है, वहीं बैठकर पूरे मोहल्ले के बारे में गप लड़ाई जाती है।
घर का मुखिया मुख, घर का मुखिया फर्श को अपनी आरामगाह बना लेता है। जूते उतारने का मतलब है पूरे दिन की थकान उतारना। जूते उतारने से ये भी जाहिर होता है कि आपने अपने दिन का काम समाप्त किया। तो यहाँ जूते उतारने से बहुत सारे मतलब होते हैं कि ये हमारी जगह है, हम यहाँ प्रवेश कर रहे हैं, हम अपने पूरे दिन की थकान यहाँ पर छोड़कर तब घर के अंदर प्रवेश कर रहे हैं। आज जूते उतारने का ये भी मतलब है कि आज का दिन हम बस यहीं पर समाप्त कर रहे हैं, अब हम घर से बाहर एक बार जो गए थे अब अंदर आ गए हैं, तो अब हमारा दिन यहीं पर समाप्त होता है। अब ये हमारे काम का खत्म और परिवार के साथ का समय शुरू होता है। मेहरी आती है समेट लेती सब कुछ अपने बिबाई पड़े हाथों में, और इस तरह लिखती है हर रोज एक कविता farsh par. तो यहाँ पर क्या मेहरी, मेहरी का मतलब तात्पर्य है यहाँ पर जो घर में काम करने वाली बाई आती, मेड जिसको हम बोलते हैं, झाड़ू पोछा करना और भी घर के जितने भी काम करने होते हैं। तो क्या दिया, जब वो काम करने वाली बाई अर्थात मेहरी आती है तो समेट लेती सब कुछ, यानी कि वो घर सा farsh par पड़ी हुई जितनी भी गंदगी होती है उसे समेट कर उस फर्श को साफ कर देती है। अपने बीबाई पड़े हाथों में, चूंकि वो बहुत ज्यादा काम करती है, जगह जगह काम करती है, तो उसके हाथों में छाले पड़े हैं, कट पड़े हैं, मतलब उसके हाथे हाथ जो हैं वो बहुत ही ज्यादा जो चोटिल हैं जिनको बोलते हैं, उन बीबाई पड़े हाथों यानी कि चोटिल हाथों से, छाले पड़े हाथों से वो पूरे फर्श को अच्छे से साफ करती है और इस तरह लिखती है हर रोज एक कविता farsh par. और जब हम पूरा साफ कर देती है, मैरी तो पूरा साफ कर गई, और फिर वो एक कोरे कागज की तरह हो जाती है कि फिर यहाँ इस फर्श पर डेली की कविता लिखी जाएगी। कविता लिखना मतलब फिर से इसमें सारे कार्य शुरू होंगे। अभी तक जो कार्य हो रहे थे, धूल पड़ना, धूप छाव पड़ना, बच्चे का खाना उलट देना, मम्मी का दाल चावल बिनना, पापा का जूते उतारना, तो उन सबसे जो जितनी भी फर्श गंदी हुई थी उस सारी फर्श को जो है मेहरी ने साफ करके फिर से एक कोरे कागज की तरह लिख दिया है, कर दिया है कि अब वहां पे फिर से पूरे, फिर से शुरुआत होगी नई कविता लिखने की। अब मतलब फिर से धूप आएगी, फिर से बच्चे करेंगे, मम्मी करेंगी, पापा करेंगे, फिर से उस पे सारे कार्य शुरू होंगे। तो कैसे लिखें इसको, मेहरी की भूमिका एक काम वाली से कुछ ज्यादा होती है, वह हमारे सुख दुख की साक्षी होती है। हालांकि काम करने उसके हाथों पे छाले पड़ गए होते हैं, फिर भी उन हाथों से वो farsh par फैली हुई सारी गंदगी समेट लेती है। इस तरह हर रोज वह farsh par एक नई कविता लिख जाती है, फर्श फिर से निर्मल हो जाती है। यानी कि वो फर्श को निर्मल यानी कि साफ कर जाती है और फिर से पूरी एक कविता लिखने के लिए तैयार कर जाती है। तो इस तरीके से इस पाठ को मैंने अच्छे से समझाया कि एक फर्श जिस पे हम अक्सर ध्यान नहीं देते, उस चीज पर भी हमारी निर्मला गर्ग जी ने कितनी अच्छी कविता हमारे सामने प्रस्तुत करी।
तो इस कविता को पढ़ के बड़ा मजा आया हमने कि हम जिस चीज़ को इतना इम्पोर्टेंट नहीं समझते थे, क्या-क्या घटित होता है उसके साथ, ये चीज़ें हमने देखते हैं कैसे लिखेंगे हम। कविता में farsh par कौन-कौन और क्या-क्या करता है, सबसे पहले हम बता, तो कविता में क्या था, पहला चिड़िया आती है तिनके बिखेरती है, हवा चलती है धूल बिखरती है, फिर सूरज आता है तो चिंदियां फैलाता है, धूप छांव से चिंदियां फैलाता है, फिर मुन्ना आता है तो कटोरी उलट देता है, मम्मी दाल चावल बिनती हैं, पापा farsh par जूते उतारते हैं, और जब मेहरी आती है तो वो पूरे जो है जितनी भी गंदी फर्श होती है उसकी पूरी सफाई करती है। तो ये सभी फर्श के साथ जो जो कर रहे हैं उनको हम यहाँ पर लिखेंगे। कैसे? कविता में सूरज धूप बिखेर देता है, चिड़िया तिनके बिखेर देती है, मुन्ना दूध की कटोरी उलट देता है, हवा धूल बिखेर देती है, माँ दाल चावल के दाने बिखेर देती है और पापा जूते बिखेर देते हैं। तो ये सब क्या-क्या चीज़ें कर रहे हैं, मतलब क्या-क्या बिखेरा जा रहा है, वो चीज़ें आप यहाँ पर बताएंगे। फिर नेक्स्ट क्या है, farsh par सभी के द्वारा कुछ ना कुछ काम करने की बात कविता में हुई है, मगर मेहरी के काम को ही कविता लिखना क्यों कहा गया है? क्यों? क्योंकि वो सफाई करती है, सफाई कर रही है, फर्श पूरा क्लीन अप कर रही है, और जिस तरीके से फर्श पर पोछा लगाती है तो उसमें लाइंस छूटती हैं। जब वो पोछा लगाएगी ना, पोछा लगाने से क्या होता है, कुछ लाइंस बनती है ना, तो वो लाइंस को क्या बोला गया है, लिखित कविता, मेहरी द्वारा लिखित कविता वो होती है। पोछा लगाने पे जो ऐसे ऐसे करके लाइंस बनती है, जो पोछा लगाई तो कभी देखिए उसमें ऐसे ऐसे करके लाइंस बन जाती है, तो वो लाइंस क्या होती है, मेहरी, मेहरी जो आती है, यानी काम वाली जो आती है, उसके द्वारा लिखित वो कविता हो जाती है। कैसे? मेहरी farsh par झाड़ू पोछा लगाती है, वह पूरे घर को साफ करती है, उसके द्वारा farsh par पोछा लगा लगाते ये जो है लाइनें छूट जाती हैं, जिन्हें देखकर कवि कल्पना करता है मानो मेहरी ने farsh par कविता लिख रही हो। तो मतलब वो जो लाइंस छूटती हैं उससे कवि को क्या लगता है कि वहां पर कुछ लाइनें जो हैं मेहरी ने भी लिख दी हैं। तुम्हारी बात अब आपसे पूछा गया, वो तो पाठ से आधारित था, अब आपसे पूछा जाएगा क्या तुम अगर मुन्ना की जगह रहो तो क्या करोगे और क्यों? तो आप क्या करेंगे? आप भाई हम लोग भी फर्श पे बैठकर कभी पढ़ाई करते हैं, कभी कुछ करते हैं, तो हर कोई अलग-अलग कार्य करता है। हम कभी अपना लैपटॉप लेकर बैठ जाते हैं, कभी फर्श पर ऐसे ही बैठ के खाना खा लेते हैं, कभी-कभी गर्मियों में तो हम तकिया रख के फर्श पे ऐसे ही सो जाते हैं। तो हर लोग हर तरह की अलग-अलग कार्य करते हैं, तो कोई भी कुछ भी लिख सकता है, तो उसे बस आपको सुंदर तरीके से लिखना है। हम आपको यहाँ पे लिखने का तरीका बता रहे हैं कि आप कैसे लिखोगे, लेकिन याद रखिएगा उसको पूरे लयबद्ध तरीके से और शुद्ध हिंदी में लिखने की कोशिश कीजिएगा। क्या लिखा है कविता में? मुन्ना एक छोटा सा बच्चा है, वह बाल सुलभ शरारतें करता है। हम भी अगर उसकी जगह होंगे तो हम भी वैसा ही व्यवहार करेंगे। अब हम छोटे बच्चे होंगे, अब उन्होंने क्या बोला, हमसे छोटे बच्चे हो जाने के लिए, तो हम क्या करेंगे, हम उसने दूध की कटोरी तो हम दाल चावल भी बिखेर सकते हैं, दाल चावल बिखेर सकते हैं, खिलौने बिखेर सकते हैं अपने, हम्म पेंसिल लेकर farsh par लिख सकते हैं। बहुत सी ऐसी जो चीजें हैं जो हम कर सकते हैं, उनको आप मेंशन करिए। फिर क्या है नेक्स्ट, मम्मी और मेहरी के काम में तुम्हें जो कुछ समानता और असमानता नजर आई उसे अपने ढंग से बताओ। तो क्या है यहाँ पर समानता क्या है, मेहरी फर्श साफ कर रही है और मम्मी दाल चावल साफ कर रही है, तो दोनों में समानता ये है, ठीक है। असमानता क्या है कि वो लोग जो है एक खाना बनाने का काम कर रही हैं, एक गंदगी की सफाई कर रही हैं और एक खाने की चीजों को सफाई कर रही हैं, तो ये दोनों में असमानता भी है। मम्मी चावल साफ कर रही है मगर उसे चावल तो साफ हो रहे हैं लेकिन उससे फर्श भी गंदा हो रहा है। क्या हो रहा है, मम्मी चावल साफ कर रही हैं तो साथ साथ में वो चावल के जो गंदगी के जो दाने निकाल रही है वो farsh par डाल रही है, जिससे क्या हो रहा है, फर्श गंदा हो रहा है। मेहरी फर्श को साफ करके उस गंदगी को भी साफ कर रही है, जो दोनों ही अपने अपने तरीके से सफाई कर रहे हैं। तो इसको इस तरीके से भी आप मेंशन कर सकते हैं कि मम्मी दाल चावल साफ कर दाल चावल साफ कर रही हैं तो वो दाल चावल की सफाई हो रही है और मेहरी फर्श की सफाई कर रही है, तो दोनों में सफाई करने की समानता हो रही है। लेकिन असमानता क्या है कि मम्मी दाल चावल साफ करते हुए जो है फर्श को गंदा कर रही हैं, जबकि मेहरी जो है वो उनकी द्वारा फैलाई गई गंदगी को भी समेट के अच्छे से साफ कर रही है, मेहरी द्वारा कोई गंदगी भी नहीं फैलाई जा रही। तो ये असमानता और समानताएं रहेंगी, इसको इस तरीके से मेंशन करेंगे। नेक्स्ट क्या है, तुम कविता के में सभी को कुछ ना कुछ करते पाते हो, उनमें से तुम्हें किसका काम सबसे ज्यादा पसंद आता है। तो अब क्या है, घर में हर किसी, आपको भी इसमें से किसी एक का काम पसंद आ सकता है, लेकिन यहाँ पर जो सबसे बढ़िया काम लगा वो तो मेहरी का काम, पूरी फर्श को साफ कर देने का काम। तो क्या था यहाँ, कविता में सभी कुछ ना कुछ कार्य कर रहे हैं मगर उनके कार्यों से घर फैल रहा है। मतलब जो भी है, धूल भी है तो क्या हो रहा है, गंदगी बिखेर रही है, बच्चा खाना बिखेर रहा है, चिड़िया तिनके बिखेर रही है, मम्मी दाल चावल बीन रही है गंदगी बिखेर रही है, पापा जूतों के द्वारा गंदगी बिखेर रहे हैं। तो यहाँ पर सभी जो हैं वो कुछ ना कुछ बिखेरने का काम कर रहे हैं, मतलब सब जगह गंदगी ही हो रही है, लेकिन सिर्फ एक व्यक्ति जो काम कर रहा है उससे गंदगी नहीं हो रही, उससे सफाई हो रही है, वो मेहरी द्वारा किए गए कार्य से हो रही है। तो यहाँ क्या दिया है, लेकिन मेहरी उन सभी की गंदगी को साफ करके घ-, साफ करके घर को साफ कर रही है, इसलिए मेहरी का काम सबसे ज्यादा पसंद है, क्योंकि वो सभी चारों तरफ भाई कुछ भी फैला है तो उसे समेट रही है, जिसने भी गंदगी फैलाई है उसे भी साफ करके रख रही है।
तुम अपने घर को साफ रखने के लिए क्या-क्या करते हो, उन कामों की सूची बनाओ और उसके सामने यह भी लिखो कि तुम वह काम कब कब करते हो। तो पहला क्वेश्चन देखिए, ध्यान से दीजिए, तुम अपने घर को साफ रखने के लिए क्या-क्या करते हो, पहले तो क्या-क्या करना है और फिर उनके सामने यह भी लिखो कि ये काम कब कब किए जाते हैं। अब जैसे सुबह के समय हम उठते हैं तो क्या होता है, हमारा बिस्तर जो है वो बिखरा रहता है, तो आप ये बोल सकते हो कि हम ओढ़े गए चादर को तह करके रखते हैं। तो ये काम कब का होता है, सुबह का होता है। फिर दूसरा कार्य कैसा होगा, अपनी कॉपी किताबों को समेटता हूँ, समेटता हूँ या समेटती हूँ, कुछ भी आप लिखेंगे तो वो किस समय रहता है, अपना बैग आप सुबह जब नहा के आएंगे, स्कूल जाने से पहले बैग सेटअप करते हैं, आप वो तब करेंगे या रात में करके रखते हैं, जिस समय भी आप करते हैं उस तरीके से करेंगे। अपने घर में, अपने घर और अपने कमरे में फैले हुए सभी सामानों को एकत्र करते हैं, कोशिश करते हैं कि कहीं पर भी गंदगी ना फैले। तो ये सभी जो कार्य आप द्वारा, आपके द्वारा संपन्न किए जाएंगे उनकी सूची बनाइए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो जब भी आपसे किसी तरह की सूची बनाने के लिए बोला जाए तो ध्यान रखिए कम से कम उसमें फाइव नंबर्स तक की सूची जरूरी, कंपलसरी है कि कोई भी चीज़ लेंगे आप जिसमें पांच तरह की ऐसी चीज़ें आपको लिखनी होंगी कि आप क्या-क्या सफाई करते हो और कितने कितने समय पर करते हो। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे सामने सूची बनाने लायक बहुत होता है और बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होता है कि हम कितने नंबर तक की सूची बनाएं। तो सिंपल ये जान लीजिए कि पांच नंबर तक की तो सूची हमें बनानी ही बनानी, उससे आगे बन जाती है तो बहुत ही अच्छा। मगर देखिए मिनिमम फाइव बनानी है, मैक्सिमम एट बना के चलिए, एट से आगे नहीं बढ़िए और फाइव से कम नहीं चाहिए। तो क्या होगा, ये फाइव टू एट जो काम है इनकी सूची आपको बनानी है, याद रखिएगा। इन्हीं के बेसिस पे ये मार्क्स डिसाइडेड रहते हैं जो हमें क्वेश्चन में दिए रहते हैं। ये हमारी सूची का सही नंबर होता है। तो इस तरीके से इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर हमने आपको समझाए, कविता समझाई, प्रश्नोत्तर समझाए। तो इसमें बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आपसे करने के लिए पूछी गई हैं, तो मगर ध्यान रखिए जो भी काम आप अपनी तरफ से लिखेंगे पूरी समझबूझ के साथ लिखेंगे। कोशिश ये करिए कि काल्पनिक नहीं लिखिए, आपका जो वास्तविक जीवन है उससे संबंधित लिखिए। तो ये पाठ हमारे यहाँ पर खत्म किया। Thank you, bye bye.